Welcome to my YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. आज हम लाए हैं यूपी पुलिस के लिए स्पेशल डोज, जो कि आप एग्जाम से पहले देख कर जाएंगे तो आपको दो या तीन क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध का ज्ञान पुंज का प्राप्ति किस जगह पर हुई थी? तो ज्ञान पुंज की जो प्राप्ति हुई थी वो हुई थी कहाँ पे? बोध गया में। कहाँ पे हुई थी? बोध गया में। ठीक है। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर स्वामी दयानंद। पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? तो इसकी बात करें गुरुमुखी। भारत की भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो दक्षिणतम आप जानते हो, दक्षिणतम किनारा कन्याकुमारी है। कौन सा है? कन्याकुमारी। भारत में सबसे पहले कौन से राज्य में सूरज की पहली किरण दिखाई देती है? तो इसकी बात करें तो अरुणाचल प्रदेश है। इंसुलिन का प्रयोग कौन सी बीमारी के इलाज में किया जाता है? मधुमेह में डायबिटीज़। बिहू किस राज्य का फेमस त्यौहार है? ये असम का है। कौन सा विटामिन आंवले में भरपूर मात्रा में पाया जाता है? तो आप जानते होंगे खट्टी चीज़ों में विटामिन सी पाया जाता है। ठीक है। भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का पहला गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक था। सबसे पहले कागज़ का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो कागज़ के आविष्कार की बात करें तो चीन में हुआ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। भारत देश में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? ये होता है भारत का राष्ट्रपति। ठीक है। कौन से विटामिन की कमी से रतौंधी हो जाता है? विटामिन ए की कमी से होता है। भांगड़ा और गधा भारत के किस राज्य की प्रसिद्ध नृत्य हैं? ये पंजाब के हैं। ठीक है। मछली कहाँ से सांस लेती है? तो मछली आपने देखी होगी वो गलफड़ों से सांस लेती है। जलियांवाला हत्याकांड कहाँ और कब हुआ था? अमृतसर में सन 1919 में हुआ था। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। सुभाष चंद्र बोस ने सन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस होने के बाद किस दल की स्थापना की थी? उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने करी थी और कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने की थी। सबसे पहले किसने अपना बलिदान दे दिया? सन अठारह सौ सत्तावन इसी के विद्रोह में हुआ था। सबसे पहले जो मंगल पांडे था, मंगल पांडे ने विद्रोह करा था, जिसके बाद में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। किस नदी के तट पर हड़प्पा स्थित है? ये रवि, रावी नदी के तट पर है। विशाल स्नानागार हड़प्पा सभ्यता के किस स्थान से प्राप्त हुए? ये हुए मोहनजोदड़ो से।
गोदीवाड़ा किस स्थान, स्थल से प्राप्त हुआ है? लोथल से। सिंधु सभ्यता के लोग किस धातु से अनजान थे? वो थे लोहे से। नर्तिका की कांस्य प्रतिमा किस स्थल से मिली हुई है? मोहनजोदड़ो से। सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी? चित्रात्मक थी। सिंधु सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? पशुपति और मातृ देवी की। गद और पद दोनों लिपियों में लिखा गया वेद कौन सा है? यजुर्वेद। गे वेद कौन सा है? गे सामवेद, मतलब कि जहाँ गाना बजाने के बारे में बताया गया है। ऋग्वेद में क्रमशः कितने मंडल और सूक्त हैं? दस हजार छः सौ मंत्र और एक हजार अट्ठाईस सूक्त और दस मंडल हैं। वैदिक सभ्यता के निर्माता आर्य थे। पंचम वेद की संज्ञा किसने, किसे दी गई? पुराणों को। सबसे पुरानी स्मृति कौन सी है? मनु स्मृति। सबसे नवीनतम स्मृति कौन सी है? देव स्मृति। अष्टाध्यायी के रचयिता कौन है? पाणिनि। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करें। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? मुंडकोपनिषद। गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? गायत्री मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। वैदिक काल का प्रमुख देवता किसे माना जाता है? इंद्र को। किस तरह के विवाह में वधू का मूल्य निर्धारित किया जाता है? असुर विवाह। महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था और इनकी मृत्यु भी पूछी जाती है। इनकी मृत्यु कुशीनगर में हुई थी। महात्मा बुद्ध की कल से संबंध रखते थे शाक्य से। कुल मतलब कुल से संबंध रखते थे शाक्य। महात्मा बुद्ध द्वारा घर को त्यागने की घटना को क्या कहा गया? महाभिनिष्क्रमण। घर त्यागने की घटना को, ठीक है, और मरने की घटना को महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण कहा गया। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपको ऐसी वीडियो और चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।